जैसे जैसे वक्त बीतता जा रहा है तैसे तैसे नए नए न्यूज आ रहे हैं और आप एक कदम और अपने एग्जाम्स के नजदीक जाते जा रहे हैं। तो कल सीबीएसई ने अपना डेट शीट अनाउंस किया। उस डेट शीट से न जाने कितने लोगों का टेंशन बढ़ गया होगा और सबसे बड़ी टेंशन तो ये बढ़ी होगी कि सर हमारे लास्ट एग्जाम में और CUET के एक्सपेक्टेड डेट ऑफ एग्जामिनेशन में बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो ये सीबीएसई की जो डेट शीट है आपके CUET के प्रिपरेशन पे किस तरह से असर डालेगी और क्या होना चाहिए आपकी स्ट्रेटजी, उस पे मैं आज आप लोगों से बात करूंगा। तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो सीबीएसई ने क्या किया है, अपना एक डेट शीट अनाउंस कर दिया है, टेंथ ट्वेल्थ दोनों का किया है। और सबसे अच्छी चीज जो उसने लिखी है वहां पे ये पॉइंट लिखा है कि the date of conduct of entrance examination meant for the students of class 12 have been taken into consideration and efforts have been made to complete the examination much before the entrance examination. This will help the students in better time management in both boards and entrance examination. कहा गया है कि ये जो एग्जामिनेशन लिया जा रहा है आपका बोर्ड्स का, वो आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन को ध्यान में देते हुए लिया जा रहा है और हमने कोशिश की है कि जितना जल्दी आपके बोर्ड्स के एग्जामिनेशन हो उसको वाइंड अप कर सके, उसको रैप अप कर सके, ताकि आपको सफिशिएंट टाइम हो एंट्रेंस एग्जाम प्रिपरेशन करने के लिए, चाहे आप जेईई मेंस के हो, नीट के हो, CUET के हो या फिर किसी भी एग्जामिनेशन के हो। तो चलिए इनके डेट शीट को भी देख लिया जाए। जब इनकी डेट शीट पे आप चलेंगे तो आप देखिए कि फिजिक्स, फिजिकल एजुकेशन या फिर आप साइंस स्ट्रीम की बात करते हैं, ठीक है। साइंस स्ट्रीम की स्टार्ट कब से हो रही है? 17 फरवरी से, ठीक है। और आपका एंड कब हो रहा है? 25 मार्च को, मतलब कि लगभग लगभग अप्रैल आप पहुंच जा रहे हैं। 25 मार्च को खत्म हो रहा है, ऐसा तो नहीं है कि 26 से ही बच्चा लग जाएगा और लगना पड़ेगा बच्चे को 26 से, ठीक है। दूसरा, अब यहाँ पे आप देखिए कि 17 से आपका 25 को हो रहा है, 25 मार्च, ठीक है। मान ली-, मान लीजिए कि आपका पूरा मार्च चला गया इसी में, फरवरी में आप प्रिपरेशन करेंगे। क्या ये एग्जाम और एक वीक पहले स्टार्ट नहीं हो सकता था? क्योंकि बोर्ड्स के लिए तो बच्चे साल भर से तैयारी कर रहे होते हैं, ठीक है। अगर ये एक वीक पहले स्टार्ट हो जाता या फर्स्ट वीक ऑफ फेब में हो जाता और फेब लास्ट तक खत्म हो जाता या मार्च फर्स्ट वीक में कंप्लीट हो जाता, तो क्या इसका असर पड़ता, मैं आपको आगे बताता हूं। अगर आर्ट्स की आप बात करें तो आर्ट्स में देखिए 24 फरवरी से स्टार्ट हो रही है, जो कि ज्योग्राफी फर्स्ट है। उसके बाद साइकोलॉजी लास्ट जो है 4 अप्रैल को जा रहा है। सबसे ज्यादा तो बुरा आर्ट्स वालों के साथ लग रहा है कि 24 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है और 4 मार्च को आपका खत्म हो रहा है। सब्जेक्ट्स भी इनके ज्यादा हैं, तो क्या ये एग्जाम आपका और पहले फर्स्ट वीक ऑफ फेब में नहीं स्टार्ट किया जा सकता था? आगे चलते हैं, ठीक है, कॉमर्स पे आ जाते हैं। कॉमर्स 22 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है और 26 मार्च।
ठीक है, और इससे हो क्या रहा है ये समझिए कि आपका जो लास्ट एग्जाम है वो अप्रैल फर्स्ट वीक में कंप्लीट हो जा रहा है। आपका एक्सपेक्टेड CUET exam क्या है? एक्सपेक्टेड CUET exam mid मई है। ठीक है, मिड मई मतलब कि आपका 15 से 20 मई के बीच में हो जाना चाहिए एग्जामिनेशन, जो अब तक का ट्रेंड रहा है। ठीक है, अब मिड मई में क्या होगा, आपका एग्जाम होगा, टाइम आपके पास लगभग डेढ़ महीने रहेंगे, तो क्या डेढ़ महीने इज मोर देन इनफ? इसीलिए हम लोग शुरू से जब आप लोगों को वीडियो बना करके दे रहे थे तब हमने कहा था कि आपको बोर्ड्स और CUET साथ लेकर के चलना है। करिए आप बोर्ड्स की तैयारी, लगातार बोर्ड्स की तैयारी कीजिए, लेकिन वो वन मार्कर्स जो सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं उनको आप निग्लेक्ट मत कीजिए। अब आपके पास बचेंगे सिर्फ डेढ़ महीने और मैक्सिमम बच्चे किधर जाएंगे, क्रैश कोर्स की तरफ। और लेट मी टेल यू कि अगर आप पहले से प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, जैसे हमारे जो इनरोल्ड बच्चे हैं वरदान बैच वाले हैं, बोर्ड्स अब क्या है उनको डीप में पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, अब उनके बोर्ड वही चीज तो बोर्ड में भी पढ़ेंगे, लेकिन ऑब्जेक्टिव मार्किंग भी हो रही है। हमारे तरफ से उनको क्या मिल रहा है, हमारे तरफ से उनको वन मार्क्स के पूरे सेट मिल रहे हैं, जो क्वेश्चन उनके सीबीएसई बोर्ड में भी आएंगे। वन मार्कर की प्रैक्टिस कराई जा रही है कि कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए, कोई भी स्ट्रीम फर्क नहीं पड़ रहा है। और स्कूल में उनको क्या किया जा रहा है, बोर्ड्स की स्पेशल तैयारी की जा रही है, तो दोनों मेकअप होकर के चल रहा है। अब बस आप बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं और आप सोच रहे हैं बस उसी ऑब्जेक्टिव से मैं आऊंगा और CUET क्रैक कर लूंगा, it is going to be a difficult task for you. इसकी क्या होनी क्या होनी चाहिए स्ट्रैटेजी, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि डेढ़ महीनों के अंतराल में आपको कैसे क्या करना होगा, क्या यहां से भी रिकवरी मोड आप ऑन कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट ऑन कर सकते हैं, आपको टेंशन लेने की बात नहीं हो। Start your preparation right from here. अभी डेट शीट आ गया, यू स्टिल हैव टाइम, दो तीन महीने का समय है, आप अपने प्रिपरेशन को स्टार्ट कीजिए, लेकिन एक बेस्ट स्ट्रैटेजी और टाइम टेबल से स्टार्ट कीजिए। If you want to make videos on the strategy and time table, do comments that sir please make video on these this sections, कि आप बना दीजिए video sir strategy road map पे, मैं उस पर भी बना दूंगा, लेकिन असर तो आप बाबू आप पे डालेगा। मेरा एक्सपेक्टेशंस था कि अगर ये एग्जाम जो है मिड मार्च में कंप्लीट हो जाता तो आपके पास टू मंथ रहते हैं और वो दो महीने जो है आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो जाते हैं। वो दो महीने बहुत ही ज्यादा वो हेल्पफुल हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपके पास वो दो ढाई महीनों का जो समय होता है उसमें आप अगर आधा महीना पंद्रह दिन मॉक टेस्ट पे बस दे दें और दो महीने रिवीजन पे दे दें, डेढ़ महीने में आप प्रिपरेशन नहीं कर सकते हैं, आप डेढ़ महीने में रिवीजन कर सकते हैं। You cannot go for preparation, you need to go for revision. There difference between preparation and revision. ठीक है, तो टेंशन की बात अभी भी नहीं है, रिलैक्स रहना है, पैनिक बटन को बस ऑन नहीं करना और नर्वस नहीं होना। ठीक है, बाकी if you want a detail video on strategy and all you can comment. आज के लिए बस इतना ही रखता हूं, मिलूंगा अगले वीडियो में आप लोगों से एक बार फिर, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्ते, जय हिंद।